क्या आप iQOO Z six phone में display fingerprint सेट करना चाहते हैं? क्या आप जानना चाहते हैं कि कैसे अपने iQOO Z six phone में display fingerprint को सेट करें? तो आइए इस वीडियो में जानते हैं। So guys, I am Firoz Badshah, you are watching our YouTube channel Firoz Badshah Art. चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। ये रहा आपके सामने जो शो कर रहा है यहाँ पर iQOO Z six चौवालीस वाट चार्जर वाले ये फ़ोन है। इस फ़ोन में हम जो है यहाँ पर स्क्रीन लॉक यानी कि fingerprint लगाने वाला हूँ, जो कि आपके सामने यहाँ पे शो कर रही है। अभी इस तरह शो कर रहा है, स्लाइडिंग लॉक है। इसमें मैं यहाँ पर फिंगर लगा कर दिखाता हूँ डिस्प्ले पे कैसे लगाते हैं, चलिए जानते हैं। सबसे पहले इस फ़ोन के सेटिंग को ओपन करना है, जो कि यहाँ पे शो कर रहा है सेटिंग्स। आप इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने इस फ़ोन के सेटिंग ओपन हो जाते हैं। इसके बाद ऊपर करेंगे इस तरह से। ऊपर करने के बाद आपके सामने शो करा होगा इस तरह से, और ऊपर करेंगे। ऊपर करते ही आपके सामने शो करा है सिक्योरिटी, आप यहाँ पर देख लेंगे। आप सिक्योरिटी वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने आ जाएगा इस तरह से, और आपके सामने शो करा होगा fingerprint, आप इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने आ जाएगा इस तरह से, और आपके सामने शो करा होगा choose your backup screen lock method, आप यहाँ पर देख लेंगे, जो कि आपके सामने शो कर रहा है। कहता है कि यहाँ पर किस तरह आप लॉक लगाना चाहते हैं, fingerprint प्लस पैटर्न या fingerprint प्लस पिन या fingerprint प्लस पासवर्ड। अगर आप पैटर्न और fingerprint दोनों लगाना चाहते हैं तो आप ऊपर वाले पे क्लिक करेंगे, इस वाले पे। जैसे आप इस पे क्लिक करते हैं तो आपके सामने आ जाता है इस तरह से, और आपके सामने शो कर कहता है कि to use fingerprint set pattern, तो आप यहाँ पर अपना पैटर्न को चूज करेंगे। चलिए मैं आप चलिए मैं इस तरह लगा देता हूँ। उसके बाद नेक्स्ट करना है, फिर एक बार इस तरह आप कंफर्म करेंगे और यहाँ पर नेक्स्ट करेंगे, यानी कंफर्म कर देंगे। करते ही आपके सामने इस तरह सेटअप हो जाता है आपका पैटर्न। इसके बाद आपके सामने शो कर है इस तरह से डन करेंगे। डन करते ही आपके सामने आ जाता है इस तरह, जो कि कहता है सेट अप your fingerprint, जो कि यहाँ पर दिखाया गया है। आपके display par fingerprint सेटअप होगा, आप यहाँ पर देख लेंगे। इसके बाद आपको स्टार्ट इनपुटिंग पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं तो एग्रीमेंट कहता है कि आप यहाँ पर ले लेंगे, जो कि प्राइवेसी है, आप इस पर टिक लगा देंगे, जो कि बॉक्स है I have read the privacy statement, आप इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर एग्रीमेंट यानी कि एग्री पे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने आ जाएगा इस तरह से, जो कि शो कर रहा है place your finger, put your finger on the sensor and lift after you feel a vibration. तो आपको यहाँ पर जो शो कर रहा है ये आइकन, जो कि fingerprint सेंसर है, आप इस पर प्रेस करेंगे यानी कि दबाएंगे या आप इस पर चटाएंगे तो इस तरह से ऑटोमेटिक लगता जाएगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं, जो कि आपके सामने यहाँ पर शो कर रहा है, मैं लगा रहा हूँ। इस तरह से आप लगाएंगे, लगाते ही आपके सामने इस तरह सेटअप होते जाएगा, आप यहाँ पर देख सकते हैं। चलिए मैं लगाकर दिखाता हूँ, आप बने रहे इस वीडियो में। फिंगर को आप हटाकर उठाकर लगाते रहेंगे इस तरह से, जो मैं यहाँ पर इस तरह से हटा हटा कर लगा रहा हूँ, आपको भी लगाना है, डिफरेंट होना चाहिए थोड़ा सा भी। आप यहाँ पर देख सकते हैं। इस तरह आप सेटअप करने के बाद आपका यहाँ पर fingerprint सक्सेसफुल यहाँ पर हो जाएगा ऐड, आप यहाँ पर देख सकते हैं जो कि fingerprint एडेड हो गया है। इसके बाद आपको यहाँ पर डन पे क्लिक करना है, जो कि यहाँ पे शो करा डन का ऑप्शन है, आप इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने आपका fingerprint सेटअप हो जाता है। आप यहाँ पर इस तरह बैक हो जाएंगे, होम बटन पे क्लिक करके और एक बार लॉक करेंगे। लॉक करने के बाद इसे इस तरह आप अनलॉक करना चाहेंगे तो आपके सामने आ जाता है यहाँ पर पैटर्न प्लस fingerprint, आप यहाँ पर देख लेंगे जो कि आपके सामने शो कर रहा है। आप इस पर प्रेस करेंगे तो ऑटोमेटिक यहाँ पर अनलॉक हो जाएगा ये फ़ोन, आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो इस तरह आप iQOO Z six चौवालीस वाट चार्जर वाले फ़ोन में अपना fingerprint को सेटअप कर सकते हैं बड़ी आसानी से। तो मैं आशा करता हूँ कि आपको यह वीडियो बहुत ही पसंद आया होगा। चलिए फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, दीजिए इजाज़त। Thank you so much.